दोस्तो लोगडाउन ने कर दिया है हर किसी को कंगाल और अब लगा है भारती सिंग को भी बड़ा जटका जी हां बुरी हालत हो गई है भारती की भी क्या है पूरी खबर चलिए हम आपको बताते हैं टेली टॉकीज की इस रिपोट में लेकिन अगर अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं दोस्तो आप सभी जानते हैं दा कपिल शर्मा शो से फिर से भारती टीवी पर वापसी कर रही है लेकिन भारती की फीस कम हो चुकी है जी हां भारती की फीस पर पे कट लग चुका है यानि की फीस में कटो हो चुकी है और अब भारती दा कपिल शर्मा शो के लिए पहले के मुकाबले 50% कम फीस लेंगी यानि की पहले के मुकाबले भारती की फीस आधी हो चुकी है तो वहीं डास दिवाने सीजन 3 को भी होस्ट कर रही है भारती और इसके लिए उनकी फीस में 70% की फीस की कटोती ह और ऐसे में भारती की काफी जादा बुरी हालत हो गई है जी हाँ भारती ने अपने एक्स्क्लूजव इंटर्व्यू में इस बात का खुलासा किया है और उन्होंने बताया कि करोना महमारी के बीच काई सारी टीवी शोस पर ताला लग चुका है और बहुत से लोगों को काम नहीं मिल रहा है भारती ने कहा कि वो अपनी फीस की कटाउती से साटिस्वाई नहीं है दुखी है लेकिन इसके लावा उनके पास कोई आप्शन भी नहीं है भारती ने कहा मुझे लगता है कि सभी को उस वक्त चुबा था जब उनसे ये पेकर्ट के लिए पूछा गया थ मैं कोई अलग नहीं थी इस पर मेरी काफी बातचीत भी हुई थी लेकिन जब मैंने पिछले साल जो हुआ और अब जो हो रहा है उसके बारे में सोचा तो एहसास हुआ कि इतना काम बंद हो गया है टीवी और शोस को स्पॉंसर्स नहीं मिल रहे हैं तो चैनल्स कहां से पैस साल आए हर कोई अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिच कर रहा है जब एक बार हमाई रेटिंग अच्छी आने लगेगी तो स्पॉंसर्स खुदी आ जाएंगे और हमारी फीज भी बढ़ा दी जाएगी दोस्तों क्या कहेंगे आप कमेंट्स में हमें जरूर लिख कर बत जोने